हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं shubham और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको aktu के जो भी एग्जाम से रिलेटेड डाउट हैं, semester exam से रिलेटेड, वो मैं आज आपको क्लियर करने वाला हूं। तो यहाँ पे आपको बता दूं, आपके एग्जाम जो हैं इसमें दो टाइप के होंगे। तो पहला टाइप जो है ये उन छात्रों का होगा जिन छात्रों का एग्जाम छूट गया था इवन semester का 2019-20 का। ओके, ये एग्जाम आपके 18 जनवरी से लेकर 7 फरवरी के बीच में होंगे। यहाँ पे बता दूंगा जो सेकेंड semester, फोर्थ semester और सिक्स semester के जो छात्र जी जो प्रमोट हुए थे, उन लोगों ने, जिन लोगों ने carryover भरा था, उन छात्रों का जो एग्जाम होगा वो 18 से 7 फरवरी के बीच में होगा। इसके अलावा जो final ईयर के छात्र थे, जिनका, जिन्होंने मतलब अपने reguler का पेपर नहीं दिया और carryover का नहीं दिया, उनका भी एग्जाम इसी के बीच में होगा। तो आई होप दोस्तों आप लोग ये समझ रहे होंगे ये सारी चीज़ें। इसके अलावा बता दूं गाइज, इन सभी छात्रों का जो admit card है वो जारी हो चुका है। ओके, तो ये था एग्जाम टाइप 1, ठीक है, या फिर एग्जाम नंबर 1 आप कह सकते हैं। सो गाइज यहाँ पे एग्जाम नंबर 2 जो है आपका वो दो भागों में बटा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे भाग 1 जो है आपका वो 16 फरवरी 2021 से लेकर 5 मार्च 2021 तक का चलेगा, ठीक है। इसमें किन छात्रों का एग्जाम होगा यहाँ पे आप लोग देखिए, odd semester का, यानी जो आपका करंट semester चल रहा है 20-21 का, उसका एग्जाम, जितने भी सब्जेक्ट आप पढ़े हो उन सबका एग्जाम जो होगा, जिनमें से, अ, फिफ्थ semester के जो छात्र हैं, सेवन semester के जो छात्र हैं और नाइन्थ semester के जो छात्र हैं, उनका reguler और carryover का एग्जाम आपका 16 से 5 मार्च के बीच में होगा, ठीक है, 16 फरवरी से 5 मार्च। ओके, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आप कह सकते हो जो थर्ड ईयर वाले हैं, फोर्थ ईयर वाले हैं और फिफ्थ ईयर वाले हैं, उन छात्रों की बात हो रही है। ओके, इसके अलावा गाइज यहाँ पे जो फर्स्ट ईयर में, अ, जो एडमिशन लिए हैं, जिनका फर्स्ट semester है, थर्ड semester है, ठीक है, थर्ड semester मतलब जो, अ, लेटरल एंट्री लिए उनके लिए, ठीक है, और बाकी छात्रों का भी इसमें एडेड है, ठीक है, क्योंकि वो लेटरल के छात्रों की वजह से उनका एग्जाम भी लेट में कराया जाएगा, 9 मार्च से 26 मार्च के बीच। यानी जो फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिए हैं, इसके अलावा जो लेटरल यानी सेकेंड ईयर वाले टोटल, उन सबका जो reguler और carryover का एग्जाम होना है वो 9 मार्च से 26 मार्च के बीच में होगा, ठीक है। ये odd semester की बात हो रही है, आपका जो प्रेजेंट semester चल रहा है। ओके, सो गाइस यहाँ पे कॉमन पॉइंट जो है भाग 1 और भाग 2 के लिए कुछ इंपॉर्टेंट कॉमन पॉइंट यहाँ पे बता दूं तो जो फर्स्ट ईयर से लेकर फिफ्थ ईयर तक के सभी बच्चे हैं उन सबके लिए कुछ कॉमन पॉइंट्स है, समझिए इस बात को। यहाँ पे लिखा है इनकी exam datesheet यानी टाइम टेबल जारी किया जा चुका है, लेकिन अभी इनकी संशोधित डेट शीट जारी होना बाकी है। संशोधित का मतलब हुआ गाइज, यहाँ पे जो exam datesheet जारी किया है ये aktu के द्वारा जारी किया गया, ठीक है, इसमें अभी संशोधन के बाद एक बार फिर से जारी किया जाएगा, ठीक है। कई बार ऐसा होता है जो aktu time table बनाता है अपने मन से, जो भेजता है फर्स्ट टाइम, ठीक है, जो बिना संशोधित होती है, तो उसमें कुछ चीज़ें अपडेट की जाती हैं और उसके बाद दोबारा जारी किया जाता है यूनिवर्सिटी द्वारा, ठीक है। तो संशोधित सा-, जो आपका टाइम टेबल है वो दोबारा जारी किया जाएगा। ओके, इसके अलावा गाइज इन सभी छात्रों का admit card अलग-अलग जारी किया जाएगा, यानी भाग 1 का अलग जारी किया जाएगा, भाग 2 का अलग जारी किया जाएगा। ओके, तो आई होप दोस्तों ये इतनी चीज़ें जो आपके एग्जाम से रिलेटेड जो आपके डाउट थे वो आपके क्लियर हो गए होंगे। ओके, तो मिलता हूं आपको इसी तरह की एक नई वीडियो में, और इसका हो सकता है मैं भाग टू भी बनाऊं, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में एक बार वीडियो का लिंक चेक कर लीजिएगा, मैं भाग टू भी बनाऊंगा इसका, ठीक है, जिसमें आपके जो आपके जो लिखे हुए डाउट जो आप मुझे कमेंट करते हो उसकी वो सारे डाउट्स मैं क्लियर करूंगा। ओके, इसके अलावा गाइज आपका कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट में पूछिएगा, मैं उसका अगली वीडियो में आपको बता दूंगा सारी चीज़ें एक्सप्लेन करके। ओके, तो मिलता हूं मैं आपको एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, जय हिंद।